Hello guys, welcome to my channel technical MCQs में आपका स्वागत है। दोस्तों, प्रीवियस लेक्चर में हमने Transducer के मोस्ट टेन क्वेश्चंस देखे थे। इस सेशन में भी हम Transducer के मोस्ट टेन क्वेश्चंस लाए हैं जो कि आपको वीडियो में आगे देखने के लिए मिलेंगे। दोस्तों, वीडियो को आगे स्टार्ट करने से पहले हम यही बात कहना चाहेंगे कि आपने अगर हमारे चैनल्स को सब्सक्राइब एंड वीडियोस को लाइक नहीं किया है तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब करें एंड वीडियोस को लाइक करें एंड ज़्यादा से ज़्यादा अपने दोस्तों को शेयर करें जिससे कि उनका नॉलेज भी आगे इम्प्रूव हो। तो दोस्तों, हम वीडियो को स्टार्ट करते हैं। हमारा फर्स्ट क्वेश्चन है, inductive transducer are used in differential configuration because the output is not influenced by temperature changes, external magnetic fields या variation of supply voltage and frequency, the all of the above. तो इसका ऑप्शन नंबर बी सही होगा, एक्सटर्नल मैग्नेटिक फील्ड्स। हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन है, air cooled inductive transducer are suitable for use. मतलब जो एयर कोल्ड इंडक्टिव Transducer होता है उसका हम सुटेबल यूज करते हैं एट हायर फ्रिक्वेंसीज में, एट लोअर फ्रिक्वेंसीज में, एट इक्वल फ्रिक्वेंसीज में या एट अनइक्वल फ्रिक्वेंसीज में। तो इसका ऑप्शन नंबर सही होगा एट हायर फ्रिक्वेंसीज में। हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन है, one of the following can act as an inverse transducer, LVDT, capacitive transducer या इलेक्ट्रिकल रेजिस्टेंस पोटेंशियोमीटर या पीजो इलेक्ट्रिक क्रिस्टल्स। तो इसका ऑप्शन नंबर डी सही होगा, पीजो इलेक्ट्रिक क्रिस्टल्स। हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन है, one of the following is an active transducer, silane, photo emissive cell या स्ट्रेन गेज या फोटोवोल्टिक सेल। तो इसका ऑप्शन नंबर डी सही होगा, फोटोवोल्टिक सेल। हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन है, the temperature transducer exhibit non linear behaviour, the order in which they exhibit non linearity highest to lower is. First है थर्मिस्टर्स, थर्मोकपल्स, आरटीडीज। सेकंड है थर्मिस्टर्स, आरटीडीज, थर्मोकपल। थर्ड है थर्मोकपल्स, आरटीडी या थर्मिस्टर। फोर्थ है आरटीडीज, थर्मिस्टर्स, थर्मोकपल। तो इसका ऑप्शन नंबर ए सही होगा, थर्मिस्टर्स, थर्मोकपल्स, आरटीडीज। हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन है, the size of air core transducer as compared with their iron core counterparts is bigger, smaller, same या ऑल ऑफ द अबव। तो इसका ऑप्शन नंबर सही होगा ए, बिगर। नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा, capacitive transducer are normally used for. Capacitive transducer का हम नॉर्मली यूज करते हैं स्टैटिक मेजरमेंट्स में, डायनेमिक मेजरमेंट्स में या ट्रांजिएंट मेजरमेंट्स में या both static and dynamic measurements में। तो इसका ऑप्शन नंबर सही होगा बी, डायनेमिक मेजरमेंट्स में इसका यूज हम करते हैं। हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन है, capacitive transducer can be used for measurement of liquid level. The principle of operation used in this case is change of dielectric strength, change of capacitance with change of distance between plates या change of area of plates या नन ऑफ द अबव। तो इसका ऑप्शन नंबर सही होगा ए। हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन है, how many basic conditions are used by a transducer operations? 2, 3, 4 या 5। तो इसका ऑप्शन नंबर सही होगा सी, 4। इसमें इसको हम 4 कंडीशंस में ऑपरेट करते हैं, range, repeatability, S N R and hysteresis में। हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन है, a transducer with dot dot value of dynamic range has better sensitivity, 0, maximum, minimum या कॉन्स्टेंस। तो इसका ऑप्शन नंबर बी सही होगा, मैक्सिमम। हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन है, noise in transducer is added due to dot dot reasons, thermal actions या इलेक्ट्रॉन्स डोपिंग या कूलिंग सब्सटेंस या ऑल ऑफ द अबव। तो इसका जो ऑप्शन सही होगा ऑप्शन नंबर ए सही होगा, थर्मल एक्शंस के कारण Transducer में जो नॉइस होती है वो ऐड होती हैं। Thank you for watching video.